नमस्कार मेरे प्यारे किसान मित्रों, मैं सुमित कुमार आपका अपने YouTube channel agro junction में स्वागत करता हूं। नरमे की फसल 60 से 80 दिन के बीच पहुंच चुकी है और इन दिनों farmer के मन में डर बैठा हुआ है कि इस gulabisundi को कैसे कंट्रोल करेंगे। कुछ farmer जो है कि काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी फसलों के अंदर gulabisundi को लेकर काफ़ी सतर्क हैं और अपने खेतों के अंदर फेरोमोन ट्रैप का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारी भी एक नज़र पड़ी थी ऐसे खेत के अंदर जिसके अंदर किसान ने चारों कोनों पर अपने फेरोमोन ट्रैप को इंस्टॉल किया हुआ है और उसके अंदर जो कैप्सूल है उसे लगाया हुआ है ताकि जो भी अडल्ट हैं इसकी स्मेल से अट्रैक्ट होकर इस पन्नी के अंदर नीचे आ सके और उन्हें अंदाज़ा हो जाए कि उनके खेत के अंदर कितने अडल्ट यानी वयस्क है जो gulabisundi के वो घूम रहे हैं, ताकि वो भविष्य में एक स्प्रे कर सके ताकि gulabisundi के जितने भी अडल्ट जो अंडे दे चुके हैं उन अंडों पर कुछ असर मिल पाए। आपको ट्रैप लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए? अगर आप चाहते हो कि आप पता लगा सके कि आपके खेत के अंदर सुंडी आ रही है या सुंडी के जो वयस्क हैं वो आ रहे हैं, तो आपको ट्रैप ज़रूर लगाना चाहिए। चारों कोनों और बीच के अंदर आपको ट्रैप ज़रूर लगाना चाहिए। अब बात करते हैं फेरोमोन ट्रैप लगाने के बाद हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। सबसे पहली बात की फेरोमोन ट्रैप लगाने का जो मकसद है gulabisundi के जो अडल्ट वयस्कों को जांचने के लिए कि खेत के अंदर कितना आना चाहिए। उसकी जो ऊंचाई है, जैसे कि इन फार्मरों ने लगा रखा है, जो कि पेड़ जो पौधे हैं पौधे की ऊंचाई से कम से कम 1.5 से 2 फीट के ऊपर आपको इसको इंस्टॉल करना चाहिए ताकि जो अडल्ट की स्मेल है ऊपर से आए और अडल्ट इस पन्नी के अंदर नीचे जाके फंस जाए। अब बात करते हैं कि हमें अडल्ट पहचानने के बाद कब स्प्रे करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि जब भी आप इंस्टॉल कर रहे हैं इस फेरोमोन ट्रैप को अपने खेत के अंदर लगा रहे हैं, उसके 2 से 3 दिन के भीतर आप ज़रूर चेक करते रहें जो फेरोमोन ट्रैप के अंदर कितने अडल्ट प्रतिदिन मौजूद हो रहे हैं। अगर आपको लगता है कि 2 से 3 दिन के अंदर 5 से 10 या 10 से ज़्यादा भी अडल्ट आपके फेरोमोन ट्रैप के अंदर, प्रत्येक फेरोमोन ट्रैप के अंदर अगर अडल्ट आ रहे हैं तो आपको एक स्प्रे की ज़रूरत है ताकि अडल्ट के जो अंडे हैं वो सुंडी के अंदर तब्दील ना हो पाएँ। अब तीसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात कि जब भी आप ये चेक करें कि आपने यहाँ पर चेक किया कि हमारे इतने अडल्ट आ रहे हैं, तो आपको इस ट्रैप को नीचे से खोल लेना है और किसी भी पत्ते के अंदर आपको ये सारे जितने भी अडल्ट है उसको एक इकट्ठा कर लेना है। इकट्ठा करने के बाद जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा, ये मैंने इतने सारे अडल्ट एक फेरोमोन ट्रैप के अंदर से निकाले हैं। इकट्ठा करने के बाद इनको आप पत्ते को अच्छी तरह इस तरह से करके और ज़मीन के अंदर एक खड्डा सा बनाकर, इस तरह एक खड्डा बनाकर और इसे मिट्टी से बूर दें और अच्छी तरह दबा दें ताकि अडल्ट हवा में कांटेक्ट में आकर या उड़ने ना लग जाएं या दोबारा से अपनी प्रक्रिया को अंजाम ना दे पाएँ। चौथी और सबसे महत्वपूर्ण बात, हम जो फेरोमोन ट्रैप लगाते हैं, एक बार लगाने के बाद उसका जो लीवर है या कैप्सूल जिसे बोलते हैं आपकी भाषा में, उसे हम चेंज नहीं कर पाते या चेंज नहीं करते। इस लीवर और कैप्सूल का समय 25 से 30 दिन के तक ही होता है। अगर इसे आप समय पर चेंज नहीं करेंगे तो आपके जो फेरोमोन ट्रैप है वो अच्छे से काम नहीं करेगा और अडल्ट उसके अंदर आना बंद हो जाएंगे और आपके जो खेत के अंदर हैं gulabisundi के वयस्क बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, अंडे की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी। तो इस चीज़ का विशेषकर आप ध्यान रखें। जब आपने इसे इंस्टॉल किया हो, अपने खेत के अंदर लगाया हो, तब से आप उस चीज़ की डेट आप याद रखें और उससे 25 से 30 दिन के अंदर आप इस कैप्सूल को ज़रूर चेंज करें ताकि आपको इस फेरोमोन ट्रैप का पूरा अच्छे से फ़ायदा मिल पाए। और आपको कब, कैसे, कितने दिनों पर कौन सी स्प्रे करनी है, ये मैं आपको वीडियो के अंदर एक पंपलेट डाल दूंगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन सी स्प्रे हमें किस समय पर करनी चाहिए और कितनी मात्रा में करनी चाहिए। मेरा मकसद था वीडियो बनाने का कि आपको आने वाले समय में जो gulabisundi का अटैक ज़्यादा होता है उसके ऊपर आप कैसे सावधानी बरत सकते हैं, अपने खेत के अंदर gulabisundi के अडल्टों को अटैक को कैसे कम कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रकार का कोई सुझाव या जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप कितने एकड़ के अंदर फेरोमोन ट्रैप लगा रहे हैं और कितने दिनों के अंदर आप उसे चेक कर रहे हैं और पहली स्प्रे आप कौन सी कर रहे हैं या आपने कौन सी कर दी है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें ताकि हम ऐसी और मोटिवेशनल, जो किसान को मोटिवेट करे, किसान को जानकारी दे, ऐसी वीडियो आप तक ले आएँ, किसान को जानकारी दे, ऐसी वीडियो आप तक पहुंचा पाएँ।
वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, हमारे channel को subscribe ज़रूर करें। आपका एक subscribe हमें हिम्मत देता है ऐसी वीडियो और बनाने के लिए। तो धन्यवाद, अगली वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।